Hello everyone, this is Dr S K Singh. I have done my MBBS from Maulana Azad Medical College. क्या दो महीने में डेढ़ सौ नंबर आ सकते हैं Physics के अंदर? ऐसे सवाल पूछे जाते हैं। दूसरा सवाल ये पूछा जाता है कि क्या अभी से एक बेहतर तरीके से प्रिपरेशन करें तो क्या हम दो महीने में एक मतलब कि अबव एवरेज स्कोर कर पाएंगे इस NEET के अंदर? तो मेरा आंसर है यस, हाँ आप कर पाएंगे। तो मैं आज एक कमाल का स्ट्रैटेजी शेयर करने वाला हूं और एक स्मार्ट और साइंटिफिक मेथड बताने वाला हूं जिसको अगर आपने फॉलो कर लिया तो साठ दिन में आराम से डेढ़ सौ नंबर तक स्कोर कर पाएंगे। तो आइए लिए चलते हैं आपको। Physics में स्कोर करना एक टेक्निक होता है। आप अगर टेक्निक बेस पे काम करेंगे तब बहुत आसानी से स्कोर कर पाएंगे। बहुत बार ऐसे देखा जाता है कि NEET के एस्पिरेंट Physics को लेकर बहुत चिंतित है। इस वीडियो को देखने के बाद वो चिंता का जो विषय है वो दूर हो जाएगा। और इस वीडियो के लास्ट में मैं बताऊंगा कि पिछले तीन या चार साल में क्या ट्रेंड है, जिस चैप्टर को कर लिया जाए तो हम एक सेफ स्कोर यानी डेढ़ सौ तक स्कोर कर पाएंगे। तो the first is past fifteen years question paper. Past fifteen years PYQ is very important. अब इस एरा में क्या है कि बहुत सारे आपको ऑनलाइन मॉक टेस्ट मिलेंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने को मिलेंगे, बट किस क्वेश्चन पे आपको बिलीव करना है ये आपको नहीं पता चलेगा, ये कोई असेस नहीं कर पाएगा। इसलिए जो सबसे बेहतरीन है, जो NEET के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है, वो आपको करना है। अब उसे कैसे करना है, बाकी सारे लोग करते हैं, आप उससे अलग कैसे करेंगे? तो सबसे पहले क्या करिए कि right formula use in each question. अगर आप क्वेश्चन नंबर वन कर रहे हैं तो इस फर्स्ट क्वेश्चन में अगर आप दो हज़ार उन्नीस का पेपर कर रहे हैं तो फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर कौन सा फॉर्मूला यूज किया गया है वो फॉर्मूला आप एक सेपरेट नोटबुक पे लिखेंगे। पहला सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, राइट। तो जितने भी फॉर्मूला हैं, जितने भी क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करेंगे, लेट सपोज आपने दो हज़ार सत्रह का पेपर शुरू किया, क्वेश्चन नंबर दो के अंदर कौन सा फॉर्मूला यूज हुआ वो फॉर्मूला आप लिखेंगे। फिर तीसरे नंबर में कौन सा फॉर्मूला यूज हुआ वो लिखेंगे। ऐसे क्वेश्चन नंबर वाइज आपको फॉर्मूला एक सेपरेट नोटबुक पे लिखना चाहिए। तो जब आप पंद्रह साल का पेपर सॉल्व कर लेंगे, यानी अगर मान लीजिए कि कोई एक साल का क्वेश्चन पेपर कर रहे हैं, दो हज़ार इक्कीस का कर रहे हैं, तो दो हज़ार इक्कीस में पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, ऐसे पैंतालीस क्वेश्चन और 2021 में तो और ज्यादा ही क्वेश्चन थे, है ना। तो सबके फॉर्मूला लिख लीजिए। जब आप 2020 रिवाइज करेंगे तो 2021 का पहले रिवाइज कर लीजिए। तो revise daily before attempting PYQ। जब आप दो साल का पेपर सॉल्व कर लेंगे तो दो साल का पहले formula, question wise formula revise करके फिर तीसरे साल का सॉल्व करेंगे। ऐसे ही आप रिवाइज करके करेंगे तो आप पंद्रह साल में देखेंगे, पंद्रह साल में आप देखेंगे कि वही क्वेश्चन, मतलब क्वेश्चन का फॉर्मेट चेंज हो गया है, है ना, फॉर्मूला वही लगेगा, कंसेप्ट वही लगेगा। तो ये बहुत बेहतरीन टेक्निक है। दूसरा टेक्निक है द पावर इन थ्योरी। हम क्या करते हैं कि ज्यादातर हम क्वेश्चन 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 प्रैक्टिस करते हैं, बट जब प्रैक्टिस तभी फ्रूटफुल होता है जब आपको कंसेप्ट आए, जब आपका फंडामेंटल क्लियर है, जब आपका कंसेप्ट क्लियर है। अगर मैं कहूं कि आपको क्रिकेट नहीं आता है, जाओ प्रैक्टिस करो, तो आप प्रैक्टिस से नहीं सीख पाएंगे। सब फंडामेंटल आना चाहिए, कैसे बैट पकड़ते हैं, कैसे डिफेंस करते हैं, कैसे सब चीज सीखना पड़ेगा आपको। तो ऐसे ही फिजिक्स के अंदर है, सबसे पहले आपको सीखना पड़ेगा। तो थ्योरी को रिवाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट है। एक रीडिंग हैबिट डेवलप करिए, read theory before attempting question. जब भी आप पीवाईक्यू अटेम्प्ट कर रहे हैं, है ना, तो आपको कम से कम एटलीस्ट दो या तीन यूनिट पढ़ने की आदत डालिए। जैसे जैसे पढ़, जैसे मान लीजिए आज आप लॉज ऑफ मोशन करके पीवाईक्यू करना शुरू कर देते हैं, फिर कल अगर आप वर्क एनर्जी पावर कर रहे हैं तो फिर वहां से वर्क एनर्जी पावर आपने पढ़ा, फिर पीवाईक्यू करा। तो ऐसे आप कर करके आप थ्योरी भी करिए और साथ के साथ करिए, और फोकस करना है आपको कहां पे, कंसेप्ट के ऊपर। जब तक आप कंसेप्ट पे फोकस नहीं करेंगे आप चाह के भी अच्छा नहीं कर पाएंगे। तीसरा चलते हैं, स्मार्ट वे क्या है। दो महीने के अंदर यानी साठ दिन के अंदर आपको पूरा का पूरा कंप्लीट करना है और डेढ़ सौ तक स्कोर करना है। तो फोकस करना पड़ेगा सबसे पहले मोस्ट स्कोरिंग चैप्टर पे। आइए कुछ एनालिसिस के बारे में बात करते हैं, और यहाँ पे आप एनालिसिस देख रहे हैं 2020 के अंदर अगर देखा जाए तो number of question from class 11th 17 थे और number of question class 12th 28 थे। इससे पता चल रहा है कि class 12th is little bit important than class 11th, है ना। अब आइए थोड़ा और डिटेल में बात करें तो नंबर ऑफ क्वेश्चन मैकेनिक्स से पूछे गए थे 10, हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स से 5, एसएमएस से 2, इलेक्ट्रोडायनेमिक्स से 14, ऑप्टिक्स से 4, मॉडर्न ऑन इलेक्ट्रॉनिक्स से 14। तो आप इसको थोड़ा डाटा को रखिए सेव और इस पे काम करना शुरू करिए। ये जो क्वेश्चंस है मैंने जब एनालाइज किया था तो एग्जैक्टली बार बार यही चैप्टर से बार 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 क्वेश्चन के नंबर्स ज्यादा पूछे गए थे। अब यहां देखिए ऑप्टिक्स, यहां पे सबसे ज्यादा मैकेनिक्स का नंबर है, ठीक है। फिर उसके बाद heat and thermodynamics, electronic and magnetics, current electricity, modern physics and optics. तो इन सब पे आपको फोकस करना पड़ेगा।
मैं क्या करता हूं कि अपने टेलीग्राम पे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं उसका मैं डेली टारगेट बना के देता हूं, ताकि आप दिन हर दिन है ना एटलीस्ट साठ दिन उस टारगेट को कंप्लीट करेंगे तो अल्टीमेटली आपका Physics बहुत इंप्रूव हो जाएगा। तो मेरे टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइएगा। अगर आपको टारगेट बेस्ड स्टडी करना है तो इस वीडियो के लिंक में टेलीग्राम है, जरूर जुड़ जाना चाहिए। आपको टारगेट बेसिस पे मिलेगा और तीनों सब्जेक्ट का मिलेगा जो काफी कमाल का है। तो I hope कि आपने एंजॉय किया होगा इस सेशन को। और ऐसे मतलब बहुत छोटी वीडियो है बट बहुत फ्रूटफुल है, इसको अपनाइए और करके देखिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आप में कितना इंप्रूव हुआ। पहली बार इस चैनल पे आए हैं तो इस चैनल को Subscribe कीजिए, रेड कलर का बटन उसे दबाइए, बेल आइकन में ऑल सेलेक्ट कर लीजिए ताकि आपको ये बेहतरीन सेशन का आनंद उठा पाए। Thank you so much.